हेलो गाइज, इस वीडियो में हम बिहार सीजीएल का जो कट ऑफ है उसको डिस्कस करने वाले हैं। आपको पता है कि हमने सारी शिफ्टों के पेपर आपके सामने डिस्कस किए हैं, लेकिन हम इसमें एनालिसिस करने की कोशिश करेंगे कि किस शिफ्ट में पेपर टफ आया है, किसमें आसान आया है और किसमें नॉर्मलाइजेशन होकर मार्क्स बढ़ सकते हैं और किसमें घट सकते हैं। वो सब कुछ हम इस वीडियो में डिटेल से डिस्कस करेंगे। इसके साथ साथ जो पेपर लीक की जो खबरें आ रही हैं उसके बारे में भी हम इस वीडियो में आपको बताएंगे और bihar ssc की तरफ से जो नोटिस रिलीज किया गया उसके बारे में भी हम आपको बताएंगे। तो आइए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। अगर आपको मेरा इनिशिएटिव अच्छा लगे तो प्लीज़ चैनल को शेयर करें, सब्सक्राइब करें और हमें सपोर्ट करें। सबसे पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ कि कब जो इसकी जो कट ऑफ है बिहार सीजीएल की, वो कट ऑफ डिपेंड करती है चार फैक्टरों पे, जिसमें आपका पहला है नंबर ऑफ वैकेंसी। आपको पता है कि इस बार नंबर ऑफ वैकेंसी काफ़ी अच्छी आई है। जो टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी है इस बार इक्कीस सौ सतासी है, काफ़ी अच्छी वैकेंसी है। और एग्जाम का जो पैटर्न की हम बात करें गाइज, देखो बहुत लोगों ने अटेम्प्ट 120 प्लस किए हैं, कुछ लोगों ने 130 प्लस अटेम्प्ट किए हैं। बट एक्चुअली में क्या है कि साइंस और जो जीएस का पोर्शन था वो इतना आसान नहीं आया था, वो थोड़ा सा मॉडरेट लेवल से भी थोड़ा टफ लेवल का आया था। और हम बात करें रीजनिंग की और मैथ की, मैथ और रीजनिंग आसान आई थी बट कैलकुलेटिव थी और लेंथी थी। ये आप प्लीज़ थोड़ा सा इस बात को ध्यान रखिए। तो ये चीज़ें इम्पैक्ट डालेंगी कट ऑफ में, जिसकी वजह से कट ऑफ कम जाएगा आपका। अब बात करते हैं हम नंबर ऑफ एस्पिरेंट की। 40 से 50% के आसपास का एस्पिरेंट ने पार्टिसिपेट किया है। प्रीवियस ईयर कट ऑफ का भी हम एनालिसिस करेंगे और इसके साथ साथ में नॉर्मलाइजेशन। एक बात ध्यान रखना का है, जहाँ भी नॉर्मलाइजेशन होता है तो वहाँ उस कट ऑफ का इम्पैक्ट नॉर्मलाइजेशन का जरूर पड़ता ही पड़ता है। तो इन सब चीज़ों को एनालिसिस करते हुए जो हमने कट ऑफ को प्रिडिक्ट किया है वो आपके सामने हम लेके आने वाले हैं और वो कट ऑफ है आपके सामने ये वाली। जो जनरल कैटेगरी की जो कट ऑफ आपकी जा सकती है 90 से 95 जा सकती है, ओबीसी की जो जा सकती है 85 से 90 के बीच जा सकती है, एससी की जा सकती है 75 से 80 के बीच में, एससी एसटी कैटेगरी की जा सकती है 65 से 70 के बीच में। प्लस माइन प्लस इसमें प्लस माइनस 5 का अंतर हो सकता है, क्योंकि इतना तो हम इम्पैक्ट लेके चलेंगे क्योंकि नॉर्मलाइजेशन हो रहा है। तो ये आप प्लीज़ इस बात को ध्यान रख लीजिए। अब बात कर लेते हैं हम शिफ्टों की। जो पहली शिफ्ट है आपकी, पहली शिफ्ट एक्चुअल में थोड़ी टफ लेवल की आई थी और जो सेकंड शिफ्ट थोड़ी सी आसान थी कल की, और आज की जो शिफ्ट है फिर से वो टफ आई है। तो निश्चित रूप से अब मैं ये नहीं कहूँगा कि जो सेकंड शिफ्ट थी कल की बहुत आसान आई थी, बस थोड़ा सा नॉर्मल उसमें अंतर आया था, ज़्यादा अंतर नहीं आया था। बस हाँ ये कि हम दोनों में अगर तीनों शिफ्टों में कंपैरिजन करेंगे तो पहली शिफ्ट और थर्ड शिफ्ट एक इक्विवेलेंट लेवल की थी और थर्ड शिफ्ट में मैथ के क्वेश्चन भी बहुत कम आए थे, जबकि पहली दो शिफ्टों में मैथ के क्वेश्चन काफ़ी आए थे। और रीजनिंग के क्वेश्चन में भी अच्छे आए थे, अच्छे का मतलब बहुत सारे आए थे, कि ये मेरा कहने का मतलब ये है। और जो जीएस और साइंस के जो क्वेश्चन थे ना, उन्होंने उन्होंने एस्पिरेंट को काफ़ी परेशान करने की कोशिश की और काफ़ी सारे एस्पिरेंट ऐसे थे जिन्होंने तुक्केबाजी ज़बरदस्त तरीके से की है। तो यही वजह है कि वो 120, 130, 140 प्लस अटैम्प्ट करके आए, बट एक्चुअल में ये नहीं है। और ये गाइस प्री की कट ऑफ है और जिनके जो मार्क्स हैं इस रेंज में आ रहे हैं ना, वो मेंस की तैयारी अभी से ही लग जाएं। किसी भी चीज़ की आप चिंता ना करें, आपका प्री हंड्रेड परसेंट पास हो जाएगा। अब हम बात कर लेते हैं जो एग्ज़ाम लीक के रिगार्डिंग। तो ये खबर आई थी, आपको पता है, अब इसमें नोटिस डाल दिया, आपको पॉज करके इसको पढ़ सकते हैं। इसमें क्लियरली ये कहा है कि यहाँ आयोग ने यहाँ पर बोल दिया है कि जहाँ तक प्रथम परीक्षा को स्वच्छता का पड़ता है, आयोग ने इस पर गंभीरता संवेदन गंभीर और संवेदनशील है और इसमें तनक भी ऐसा पाया जाता है कि पेपर लीक हुआ है तो प्रथम पाली की परीक्षा को रद्द करने में कोई देरी नहीं की जाएगी। ये इन्होंने क्लियरली बोल दिया है। इन्होंने एक बात और बताई है कि जो पेपर लीक हुआ है उसकी इन्होंने ये कहा है कि पेपर का जो स्टार्ट हुआ था वो दस बजे से लेके बारह पंद्रह तक था आपका। और इसमें कहा कि प्राप्त जानकारी के अनुसार जो व्हाट्सएप पर जो पेपर वगैरह आया है वो ग्यारह बज के नौ बजे के आसपास कराया है। इनकी एग्ज़ाम के शुरू हो गया उसके बाद पेपर हुआ है लीक, तो उससे पहले पहले नहीं हुआ है। तो ये भी सारी चीज़ों को ध्यान में रखा जा रहा है। तो निश्चित हो जाइए कि अगर कोई एविडेंस लगेगा कि लीक हुआ है पहली शिफ्ट तो पेपर दोबारा से निश्चित रूप से कराएंगे, क्योंकि यहाँ पर लास्ट पैराग्राफ में आयोग ने ये ऑफिशियली नोटिस में क्लियरली बता दिया है, आप इस चीज़ को पढ़ सकते हो। तो गाइस ये मेरी तरफ से आपके लिए एक इन्फॉर्मेटिव वीडियो था। अगर आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ चैनल को शेयर करें, सब्सक्राइब करें और हमें सपोर्ट करें। और मेरा टेलीग्राम ग्रुप है यूपीएससी नॉलेज ग्रुप, उसको भी ज्वाइन करें। लेटेस्ट गवर्नमेंट जॉब के जो अपडेट होती है उनके रिगार्डिंग। तो मैं जैसे ही क्या कहते हैं ये अपडेट आई थी, मैं तुरंत मैंने अपने टेलीग्राम ग्रुप पर इसको पोस्ट कर दिया था। यूपीएससी नॉलेज ग्रुप मेरा टेलीग्राम ग्रुप है और मेरा यूट्यूब चैनल का नाम है Inclusive Study Center. धन्यवाद गाइस।